नमस्कार दोस्तों, UPPSC Daily News में आप सभी लोग का स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई लिखाई बड़ी अच्छी चल रही होगी। और न्यूज़ हम आप सभी लोगों को बताना चाहेंगे R O R O P C S से रिलेटेड। थोड़ा सा एक मिनट समय दे करके स्पीड बढ़ा करके सुन लीजिएगा, क्योंकि बहुत से शुभचिंतक हैं हमारे जो हमारे न्यूज़ का इंतज़ार करते हैं और बहुत विश्वसनीयता के साथ देखते हैं। उन सभी लोगों को दिल से मैं धन्यवाद देता हूँ। और दोस्तों ये न्यूज़ तो फ़िलहाल तीन चार दिन से चल रही है और जानकारी भी थी इस न्यूज़ की, लेकिन देने में डर लग रहा था, समझ नहीं आ रहा था कि कन्फ्यूज़न का माहौल क्रिएट क्यों करना, क्या है कैसे। लेकिन न्यूज़ अब सोचा दे ही दें, क्योंकि काफ़ी लोगों का मैसेज आ रहा था, मेल आ रहा था कि सर कुछ तो बोल दीजिए क्या है कैसे है। तो हमें लगा कुछ तो बोलना चाहिए, क्या चल रहा है, क्या जानकारी, इसीलिए हम देना नहीं चाह रहे थे इसके लिए। अब दोस्तों इस पर हम चर्चा करेंगे। और दूसरी चीज़ थी, थोड़ा सा कुछ टेक्निकल समस्या भी था, इस वजह से थोड़ी बहुत दिक्कत थी, इसी वजह से काम नहीं कर पा रहे थे। लेकिन आपको हम क्लियर करते हैं कुछ सारी चीज़ें, क्योंकि आपको पता है कि UPPSC Daily News की जो न्यूज़ होती है वो देना मतलब शुरू भी होता है और वही अंत भी होता है। तो वही लोग विश्वास भी करते हैं इसीलिए कि इन्होंने बोल दिया है तो उसी प्रकार से इंतज़ार करते हैं, क्योंकि उसमें हमने सारे फैक्ट और बात कहे और बोले होते हैं। अब बात करते हैं, देखिए सबसे पहले तो RO ARO का जो पेपर है, और इसके लिए मैं क्या ही कहूँ कि 2016 से यदि मैं देखूँ तो पेपर इसका लीक हुआ, फिर फिर उसके बाद दोबारा से हुआ पेपर, ये सारी चीज़ें। फिर 2021 के बाद वाली जो पेपर हुई उसमें जो है आपने देखा किस प्रकार से कितना बड़े लेवल पे धरना प्रदर्शन हुआ, पेपर लीक हुआ, फिर से पेपर का EXAM डेट कराया गया जो कि 22 दिसंबर को EXAM डेट है, ठीक है। अब एक लेटर वायरल हो रहा है, ये ये लेटर इस समय सबसे ज़्यादा तूफान मचाया हुआ है बच्चों के मन में कि अगर ऐसा होगा तो ऐसा हो जाएगा, ऐसा होगा तो कैसा हो जाएगा, ये है वो फलाना ढिमाका, बहुत ढेर सारी चीज़ें प्रश्न चिन्ह खड़ा कर रही हैं। और जबकि तब जबकि ये सारी चीज़ें आपको पता है कि सूत्रों से मिली हैं, लोगों ने दिखाया है, ठीक है, वायरल हो रही, सही भी है काफ़ी हद तक, ठीक है, लेकिन कितना सही कितना गलत उसके विषय में अभी हम आगे चर्चा करते हैं ना आप सभी लोगों से कि क्या है कैसे है। अब जब तक एकदम कोई किसी भी संस्था की तरफ से ऐसे मैटर पे जो एकदम पेचीदा हो और एकदम ऐसे ना समझने वाले मैटर, जब तक एकदम ऑफिशियली नोट कोई ना आ जाए तब तक किसी चीज़ को नहीं मानना चाहिए। और रही बात आयोग के किसी भी निर्णय को, पहली बार ऐसा निर्णय है जिसके लिए मैं आप सभी लोगों को अभी आगे बोलूँगा, अन्यथा कोई निर्णय आता था तो उस पर मैं हमेशा खुद ही रिस्क लेकर के कहता था थोड़ा सा इंतजार कर लीजिए, मुझे विश्वास है आयोग सारी चीज़ें सही करेगा, और अंततः वो सारी चीज़ें सही हो भी जाती थी। अब बात करते हैं, देखिए सरकार की तरफ से पेपर वगैरह लीक होता था, इसी वजह से जो है परीक्षा कानून कुछ बनाए गए। तो उस हिसाब से परीक्षा कानून में शायद है कि जैसे पेपर वगैरह लीक होता था तो उसमें ये है कि चार लाख से ज़्यादा यदि फॉर्म फिल होते हैं, एस्पिरेंट उसमें अपना प्रेजेंट रखते हैं तो उस EXAM को एक से ज़्यादा शिफ्ट में कराया जाए। ठीक है, अब हमें एग्जैक्ट नहीं पता, आप लोग स्वतः देखिए क्या UPPCS के फॉर्म में भी चार लाख से ज़्यादा लोग हैं कि नहीं है। ठीक है, पहली बात। और दूसरी बात तो आगे अभी हम चर्चा करते हैं। कहने को तो कह सकते हैं कि परीक्षा कानून है तो सब जगह लागू होगा, UPPSC, UP triple S C, UPPN, other exam जो भी हैं, लेकिन आयोग जैसी संस्था के लिए ये सुनने में अच्छा नहीं लग रहा है। डी और सी ग्रुप परीक्षा जैसा माहौल बना दे रहे हैं, इससे छात्रों के मन में बहुत से प्रश्न खड़े होने लगते हैं। दोस्तों, आपसे बात करेंगे कि इसीलिए इस समाचार से दूर था, लग रहा था एक फाइनल हो जाए तब इस मैटर पर बोला जाए, क्योंकि कन्फ्यूजन की स्थिति क्यों बनाना। लेकिन आपके काफ़ी मैसेज आए, कुछ बताइए, कुछ बोलिए, क्योंकि लोगों का कहना है UPPSC Daily News जब तक जानकारी न दें तब तक उस न्यूज़ की न तो शुरुआत होती है न अंत। जब मैंने जानकारी दे दी तो समझिए कुछ फाइनल होने वाला है। फिलहाल ऐसा नहीं है, बहुत सी चीज़ें बदलती हैं, बहुत सी चीज़ें परिवर्तित होती रहती हैं, तो हमारे हिसाब से वो सारी चीज़ें, लेकिन हमारा लक्ष्य ये होता है कि इतनी ट्रांसपेरेंसी से आप चीज़ें बताई जाएँ कि काफ़ी हद तक चीज़ें कुछ आप सभी लोगों को समझ में आने लगे। और मेरा मेन मुद्दा सिर्फ यही होता है कि आप पढ़िए, किसी प्रकार की कोई समस्या आपके सामने ना आनी पाए। अब बात करते हैं ये सही या गलत क्या चल रहा है। आखिर RO ARO के EXAM पर मंडरा कौन रहा है कि हर बार कुछ ना कुछ समस्या आने लगती है। प्रश्न जो उठकर आते हैं दिमाग में, नॉर्मलाइजेशन के नाम पर भ्रष्टाचार होगा, भर्ती प्रक्रिया के बीच के नियमों में बदलाव होना बेहुदा डिसीजन बताते हैं। क्या सोच कर इसको चार शिफ्ट में पेपर कराने का निर्णय लिया गया है और वो भी एक शिफ्ट में वो तीन घंटे का उसको कंबाइन करके कर रहे हैं। क्या पीसीएस का EXAM भी दो शिफ्ट में होगा? जानते हैं। क्या अब आयोग मनसा बना चुका है कि पेपर दो जो कि बाईस और तेईस दो दिनों में चार शिफ्ट में कराना है। ठीक है, आइए बात बताते हैं। देखिए, ये कॉन्सेप्ट यूपीपीएससी अगर करेगी तो नॉर्मलाइजेशन पर कुछ करना पड़ेगा, उसको ट्रांसपेरेंसी दिखानी पड़ेगी, तभी छात्रों के मन में ये जो उनकी दुविधा है, परेशानी है, वो सारी चीज़ें दूर हो पाएंगी। क्योंकि पहली बार आयोग के निर्णय पर सोच विचार कर प्रश्न उठा रहा हूँ। वैसे समय लेता हूँ समझने के लिए कि आयोग ने सही किया या नहीं, लेकिन ये वाला मुद्दा तो सवाल खड़ा ही कर रहा है। नोटिस जो वायरल हो रही है आपकी स्क्रीन पे दिख रही है, लेकिन जब तक ये ऑफिशियल सर्वमान्य नहीं हो जाता, हो सकता है कि ये जो चीज़ें हैं ये बदल जाएं, हो सकता है कि शिफ्ट में जब तक ऑफिशियली आपके पास जानकारी नहीं आ जाती है तब तक आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हो सकता है ये चीज़ें बदल जाएं और जैसे होना है वैसे ही EXAM हो जाए। ठीक है, ये भी सारी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन अभी इसको लेकर के आप अपनी पढ़ाई, दिमाग को डिस्टर्ब बिल्कुल मत करिए, क्योंकि आयोग भी कभी नहीं चाहेगा कि छात्रों के लिए कुछ भी बुरा हो। इतनी बड़ी संस्था, आप हम समझ सकते हैं, इस बात पे हमको कोट कर सकते हैं, आप लोग निगेटिव कमेंट कर सकते हैं, लेकिन हमारी अनुभव और चीज़ों को समझने की कोशिश करिए। जब तक चीज़ें गलत थी हमेशा गलत बोला गया, जब चीज़ें सही चलने को हैं तभी हमें लगता है कि एक बार थोड़ा समझना चाहिए सारी चीज़ों को कि क्या होगा। ठीक है, पहले दो प्लस एक घंटा पेपर, अब तीन घंटा में एक साथ पेपर और चार शिफ्ट, तो नॉर्मलाइजेशन की ट्रांसपेरेंसी क्या होगी।
ये आयोग को बिल्कुल क्लियर कर देना चाहिए। आप लेकिन पढ़ते रहिए, चिंता नहीं करना है, जो होगा अच्छा होगा, क्योंकि खराब करने के लिए अब सरकार के पास कोई ऑप्शन नहीं है। समय कम है, चुनाव भी आ गए, तो एक समाचार है कि पूर्णतया इसकी जानकारी जब तक न हो जाए, बस आप पढ़ते रहिए, किसी भी प्रकार से पढ़ते रहिए, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं पीसीएस मेंस में ऐसा होगा कि नहीं। पीसीएस मेंस में कोई सूचना ऐसा नहीं है, यहाँ तक कि आरओ की भी ये न्यूज़ बहुत हद तक हम इसको फाइनल नहीं कर सकते हैं कि ज़रूरी नहीं है ये सारी चीज़ें हैं ही, ठीक है। अब किस प्रकार से है, आयोग में बैठे लोग हैं, समझदार लोग हैं, वो सारी चीज़ें खुद ही क्लियर कर देंगे, ठीक है। सबके ऊपर अपनी अपनी गर्दन पे तलवार लटकती हुई रहती है भाई, आप सभी लोग समझिए इस बात को। ऐसा नहीं है कि सब चाहते हैं कि अभी जैसे नया परीक्षा नियंत्रक सर आए हैं तो उनको नहीं लग रहा होगा कि भाई पिछले तीन बार से ये सारी चीज़ें गड़बड़ हो रही हैं और दो तीन लोगों पर जांच हुआ ऐसे, तो अपने ऊपर कोई रिस्क लेगा यार इस सब चीज़ों का? कुछ नहीं, सब चाहेंगे कि चीज़ें एक बेहतरीन तरीके से कराई जाएं। तो उम्मीद करूंगा कि अगर जब तक छात्रों के बीच इस RO ARO में होने वाली सभी जो अलग-अलग शिफ्ट में कराने की बात की जा रही है, छात्रों के मन के सभी प्रश्न आयोग के माध्यम से क्लियर कर नहीं कर दिया जाता, तब तक आप सभी लोग आप इन सब चीज़ों को बिल्कुल सीरियस मतलब उतना मत समझिए। कुछ भी होगा आगे आप सभी लोग स्वतः ही देखेंगे। तो मेरी तरफ से इस न्यूज़ को लेकर के हमें नहीं लगता कि आप सभी लोगों को कुछ पैनिक होना चाहिए, घबराना चाहिए, क्योंकि आगे जो होगा ऑफिशियली सारी चीज़ें आप सभी लोगों को जानकारी के रूप में मिलती रहेंगी। तो यही सारी चीज़ें हैं, आपके भी मैंने प्रश्न रखे हैं और आयोग की तरफ से भी मैंने कुछ चीज़ें बोली हैं कि क्या-क्या उनके माध्यम से भी चीज़ें हो सकती हैं। उम्मीद करूंगा आप सभी लोग काफ़ी समझदार लोग हैं और चीज़ों को अच्छे से समझ पा रहे हैं। लेकिन ज़्यादातर मेरा भाई रुझान आप सभी लोगों के प्रति ही रहता है, हमेशा रहा ही है, क्योंकि आप सभी लोग के साथ हमेशा परीक्षाओं के संबंध में बहुत सी गलत चीज़ें होती रही हैं। जैसे हम बात कर लें पीसीएस आरओ का जो EXAM हुआ था, उसमें बहुत से बच्चों का EXAM बहुत बेहतरीन गया था, वो सेलेक्टेड कैंडिडेट थे। हो सकता है इस बार ऐसी स्थिति उनके सामने इतना समय देने के बाद आ गई हो जिससे उनकी पढ़ाई उस प्रकार से ना हो पाई हो जिससे वो अब सेलेक्टेड होने वाले छात्र ना हो। तो इन दुखों को ना फील किया जा सकता ना कहा जा सकता। भाई समझिए बहुत बड़ा दुख है। मैंने तो ऐसे ऐसे बच्चे देखे भाई ना, जिनको देख कर दुख होता है कि इतना अपराध इनके साथ हुआ है। लेकिन खैर सारी चीज़ें हैं अपनी जगह पे सब सही होंगी, बस धैर्य बना के रखें, सब कुछ आपके सामने क्लियर हो जाएगा। किसी प्रकार की पैनिक अवस्था में नहीं रहना। जो भी हमारे चैनल से जुड़े हैं वो चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर दें, जो ना सब्सक्राइब किए हो बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। आपको विश्वास दिला रहा हूँ कि जो भी चीज़ें चैनल के माध्यम से कभी भी करी जाएंगी वो सटीक और सही और ट्रांसपेरेंसी यानी आपको जानकारी प्राप्त करवाई जाएगी, किसी प्रकार की कन्फ्यूजन की स्थिति नहीं रहेगी। तो जी हाँ दोस्तों, जो भी चैनल पर नया हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें ताकि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग और अन्य भर्ती विभाग तरफ से कोई भी महत्वपूर्ण अपडेट आपसे लोगों से मिस ना होने पाए। बहुत बहुत धन्यवाद।